ट्रिग्नोमेट्री एक्सरसाइस 8.1 शुरू करने से पहले हमें कुछ स्टेटमेंट्स जाल लेना चाहिए उसमें पहला ही स्टेटमेंट है कि ट्रिग्नोमेट्री में हम जिन वर्ड्स को यूज करते हैं साइन कॉस्ट टैन कॉर्ट से कॉसेक्स यह एब्रिवियेशन साइन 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 कोसाइन टैन्जेंट कॉंटिंजेंट सीकेंट कोसेकेंट से बना होता है साइन को हम कहा देते हैं साइन कोसाइन कॉस्ट टैन्जेंट टैन्जेंट कॉंटिंजेंट कॉर्ट सेक कोसीकेंट कोसेक्स यह वाट से यह उसी तरह से हैं जिस तरह से प्राइवेट को हम लिख देते हैं शॉर्ट में पीवीटी, लिमिटेड, एल्टीडी, उसी तरह से यह साइन जो एसा यह नहीं है उसका शॉर्ट नियम साइन, पोसाइन, कॉस इस तरह से आगे, इसे एब्रिवेशन कहा जाता है सेकेंड स्टेट्मेंट जो आपको जानने ना चाहिए वाईया है, इन्डियू जुली, साइन, कॉस, तैन, कॉट, से, कॉस, की कोई मेनिंग नहीं होती है अगर मैं कदो SINE आपने कहा क्या SINE कब तक इनके मिनिंग नहीं हुते जब तक इनके साथ किसी Angle को हम define नहीं करते अगर मैंने लिखेंगे साथ तो ये A angle है और ये अप connected value है जिसकी मिनिंग है क्या कि A angle के लिए SINE हमने यूज किया है SINE COST Fu TEN COAT SEC COAT SEC के साथ आप जो भी value लिखेंगे वह सभी angles को ही represent करते हैं, अगर कहीं आपने लिख दिया है, cos 2x तो यह 2x angle है अगर कहीं आपने लिख दिया है 10, ax plus b तो यह ax plus b angle है इसकी मीनिंग यह कभी नहीं है sin a की मीनिंग a का multiplication sin से हो रहा है यह angle को represent करता है third statement जो आपको जान लेना चाहिए कि अगर कहीं भी sin a square a हमने लिखा है तो sin a square a की मीनिंग होती है sin a का whole square sin square a की मीनिंग यह कभी नहीं कि sin a का i square a angle का i square कभी नहीं मिनिंग complete का i square होना चाहिए अगर कहीं आपने लिखा है sin cube a यह ना केवल sin के लिए सभी trigonometrical values के लिए यूज कर लिया जाएगा तो इसकी मीनिंग यह है sin a का whole cube और next statement जिसे आपको जान लेना चाहिए वह थोड़ा सा trigon से हट कर है पहले उसे सीखने फिर trigon में इसका क्या use है वो हम देखेंगे अगर कहीं आपने ratio को represent किया है a to b equals to 3 to 5 ratio को हम इस तरह से भी लिखते हैं a by b equals to 3 by 5 यह भी लिखने का तरीका है तो मैंने कहा कि अगर कहीं भी आपने 3 to 5 लिखा है a to b को ratio के form में ratio की एक property होती है ऐसे properties तो बहुत सारे होते हैं लेकिन अभी जो मैं बताने वाला हूँ उसका use यह होने वाला है वह यह है कि आप ratio के जो दो values दिये गए है उसमें किसी एक value से multiply या divide कर सकते हैं उस पर ratio का कोई effect नहीं आता है for example अगर 3 to 5 का ratio है यहाँ आपने कर दिया into 2 into 2 कोई effect नहीं आएगा आप कर सकते हैं अगर कहीं आपने 3 to 5 का ratio लिखा है आप whole divided by 4 whole divided by 4 meaning 3 divided by 4 5 divided by 4 लिख सकते हैं कोई फर्क नहीं पड़ेगा लेकिन अगर आपने कहीं भी 3 to 4 का ratio लिखा है इसमें आप किसी एक value से add और subtract नहीं कर सकते हैं कहीं आपने 3 to 4 का ratio लिखा है minus 2 minus 2 ये नहीं कर सकते this is wrong approach तो meaning ये addition subtraction आप नहीं कर सकते multiplication division आप कर सकते हैं इस पर ratio का कोई effect नहीं होता ये भी एक condition है ये भी आपको ध्यान देना चाहिए कि वह value equal होनी चाहिए अगर 2 से आप कर रहे हैं 2 को ही दोनों में multiply करेंगे और अगर आप 3 से divide कर रहे हैं या 4 से divide कर रहे हैं तो दोनों ratio के parts को 4 से ही आपको divide करना चाहिए एक statement अब मैं इसमें add कर दे रहा हूँ अगर कहीं भी आपको ratio दिया जाता है a to b equal to 3 to 2 अगर किसी एक constant time से आप दोनों ratio की value को multiply कर रहे हैं तो ये actual values में convert हो जाते हैं एक बार फिर समझें अगर आपने a to b equal to 3 to 2 लिखा है किसी एक constant time से ratio के दोनों values को multiply कर रहे हैं तो ये actual value में convert हो जाएगा फर एक्जामपल अगर आपने यहाँ multiply कर दिया अगर ये ratio 3 to 2 का ही है हमने कर दिया into 4 into 4 तो अब अगर आप चाहें तो ये 12 actual value मान सकते हैं और इसे आप ये 4 होना चाहिए और इसे आप 8 मान सकते हैं मिनिग ये किसी भी constant time को अगर आप multiply करते हैं ratio के दोनों values में तो ये actual value में convert हो जाएगा क्योंकि ratio किसी की exact value actual value को नहीं बताता है चली अब हम exercise शुरू करते हैं 8.1 question number 1 देखते हैं in triangle ABC right angle at B right angle triangle को ही हम discuss करने वाले AB equals to 24 cm BC equals to 7 cm determine first part में है sign A quasi और दूसरे पार्ट में है science A quasi question बड़े आराम से पढ़े इसमें कोई जल्दी बाजी ना करें जिससे आप उस questions related statement को सही तरीके से यूज कर सकें और जब आप सही तरीके से यूज करेंगे तब ही आप सही आंसर तक पहुंच सकतें तो पाला question right angle at B एक छोटा से हाँ एक right angle triangle हम मना दे रहे है right angle triangle में B को right angle माना गया है meaning B 90 degree का होना चाहिए हमने इसे angle A माल लिया और इसे angle हमने C माल लिया अगर आप चाहें तो A और C का कोई नाम दे या अगर नाम नहीं भी देते हैं तो इसे जो vertex होता है जो point होता है वही angle माना जाता है अब इसमें क्या क्या दिया गया है A B equals to 24 cm A B equals to 24 cm B C equals to 7 cm B C 7 cm दिया गया हमसे पूछा गया sin A equals A फर्स्ट पार्ट में और sin C equals C सेकेंड पार्ट में लेकिन हम trigonometry की किसी value को किसी angle के साथ तभी calculate कर सकते हैं जब right angle triangle के सभी sides में पता हो यहां तो sides में सभी पता है किवल दो sides पता है कौन-कौन से? एक base पता है और दूसरा perpendicular तो hypotenuse की value हम निकाल लेते हैं right angle triangle में hypotenuse square equals to perpendicular square plus base square हम लिखते हैं python को रस्थियोरम की accordingly hypotenuse की value तो given नहीं है perpendicular की value given है 7 तो 7 का square plus base 24 24 का square अब 7 का square होता है 49 24 का square होता है 576 एक बार अगर चाहें तो इसे calculate भी करके देख लें जिससे आप sure रहें कि हाँ यही value है 576 और प्लस 49 जब आप add करेंगे तो आएगा यह 625 hypotenuse square 625 है तो hypotenuse की value क्या हो गई under root 625 अब hypotenuse की value आपने calculate कर लिया 25 cm जब आप यह calculate कर चुके हूँ तो sin A और cos C sin A के लिए angle A के लिए यहां मैं लिख दे रहा हूँ angle A के लिए for angle A perpendicular क्या है perpendicular है 7 cm base क्या है base com short में 20 है रिप्रेजन कर रहे है 24 cm और hypotenuse क्या है 25 cm angle A के information यहां given है तो अब अगर हम sin A कलकुलेट करना चाहते हैं first part में तो sin A कलकुलेट करने के लिए जैसे आपको बताया गया था पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरावरा या पंडित बदरी परसाद हर हर बोले जो भी आप चाहिए उस कर सकते हैं पंडित बदरी परसाद और हर हर बोले और इसमें पहला पार्ट रिपरजन करता है sin को, दूसरा cos को और तीसरा 10 को तो sin A के लिए आपको लिखना चाहिए P by H अब A एंगल के लिए perpendicular है 7 cm और H है 25 cm तो 7 by 25 अंसर हो गया और अगर आप cos A की value calculate करना चाहते हैं तो एंगल तो A है लेकिन cos के लिए formula होता है B by H और यहाँ B के लिए आप लिखेंगे 24 cm और H के लिए 25 cm तो यह आपका सही अंसर आ गया 25 cm लेकिन हमसे second part में क्या पूछा गया है वो भी देख लें sin C cos C पूछा गया है अब हमें angle C चाहिए और यह हम जानते हैं कि angle A के लिए perpendicular और base जो होते हैं वही perpendicular और base angle C के लिए नहीं होते हैं क्योंकि अब angle C के लिए हमें देखना है perpendicular क्या है angle C के लिए perpendicular देखने हैं यहाँ angle C है हम यह जानते हैं angle C अगर आपने लिया है तो इसके साथ जो 90 degree की line होती है वह base कही जाती है और perpendicular यहाँ AB हुआ तो perpendicular AB equals to 24 cm यहाँ मैं यह भी लिख दे रहा हूँ perpendicular AB समझना आसान हो जाएगा AB जिससे perpendicular कहा जा रहा है वह है 24 cm base BC equals to 7 cm hypotenuse AC equals to 25 cm अब आप calculate कर सकते हैं sin C, cos C sin C sin C के लिए formula तो रहेगा PBH लेकिन अब देखने perpendicular है क्या 24 और H क्या है 25 और गर cos C की बात करें तो cos C के लिए formula तो base by hypotenuse है लेकिन base यहाँ 7 cm है और hypotenuse 25 cm है तो यह parts को है calculate हमें यह जरूर देख लेना चाहिए कि किस angle के लिए पूछा गया है और उस angle के लिए perpendicular base और hypotenuse क्या क्या है जितने जल्दी यह कर लेंगे उतने ही जल्दी और easily आपका answer calculate होज़ेगा second question in figure 8.13 figure दिया गया है यहाँ find 10p minus cot r 10p cot r इसकी मेंगल p के लिए भी value हमें चाहिए 10 की और angle r के लिए value चाहिए cot की बनाते हैं diagram आपके question में बना हुआ है हम उसी diagram को एक बार फिर यहाँ बना दे रहे हैं इसमें p q r q r q angle 90 degree का है p q 12 cm p r 13 cm q r की value question में गिवन नहीं है तो सबसे पहले q r की value ही निकाल लेटे है q r इस right angle triangle में है क्या base है python गोरा स्थिरम के accordingly अगर हम फार्मूला लगाते हैं तो फार्मूला है hypotenuse square equals to perpendicular square plus base square और अब इसमें hypotenuse के जगह पर आप लिख देंगे 12 काई square है 144 और plus b काई square है therefore b square equals to 169 minus 144 b square equals to या जाता है 25 therefore b equals to b equals to root 25 that is 5 इसके meaning base हम पागये 5 cm लेकिन ये base 5 cm हमें किस angle के लिए मिला है angle r के लिए angle p के लिए base नहीं है जान रहे है अब क्योंकि हमसे 10p और cot r पूछा गया तो हमें सबसे पाले p angle के लिए base perpendicular hypotenuse और angle r के लिए base perpendicular hypotenuse निकाल लेना चाहिए चलिए निकालते हैं for angle for angle p angle p के लिए base देखें angle p के लिए base p क्यों हुआ और इसकी value 12 cm perpendicular मैं short में लिखना हूँ perpendicular यह है qr equals to 5 cm और hypotenuse जो किसी भी angle के लिए की होगा hypotenuse pr यह है 13 cm हमसे पूछा गया 10p 10p 10 का formula होता है perpendicular by base आप अगर चाहें तो यहां देख लें यह formula है 10 का यह sin का और यह cos का तो perpendicular by base अब जरा देख लेते हैं perpendicular की value यहां है क्या 5 cm और by base की value है 12 cm यह आ गया लेकिन हमसे cot r भी पूछा गया है और इन दोनों का subtraction पूछा जा रहा है तो अब हम angle r के लिए निकालते हैं base perpendicular और hypotenuse क्या क्या है angle r के लिए base qr equals to 5 cm perpendicular pq equals to 12 cm hypotenuse pr 13 cm cot r चाहिए अब यह हम जानते हैं कि cot क्या होता है 10 का रेसी प्रोकल 10 का formula होता है perpendicular by base तो cot का formula क्या होना चाहिए base by perpendicular base by perpendicular और angle r के लिए base चक्क्रें क्या है 5 और perpendicular क्या है 12 है तो cot r की value भी 5 by 12 और हमसे क्या पूछा गया है 10p minus cot r की value क्या होगी तो 10p की value 5 by 12 minus cot r की value 5 by 12 equals to 0 यही answer है question number 3 देखे देखे if sin a equals to 3 by 4 calculate cos a and tan a angle a की पूरी information given है और हमें उसी के लिए value भी जाहिए sin a equals to 3 by 4 cos a और tan a हमें चाहिए sin a हम एक right angle triangle यहां create करते हैं देखे right angle triangle जिसमें हमने angle a यह माल दिया क्योंकि इसी की information given है b angle हमने right angle triangle माल दिया 90 degree के लिए और c हमने यहां लिख लिए अब information जो हमें given है question में वह है sin a angle a के लिए 3 by 4 3 by 4 के मीनिंग sin a का formula तो होता है perpendicular by hypotenuse लिकिन perpendicular और hypotenuse का ratio given है ध्यान से समझें इससे trigonometric ratio कहा जाता है sin a, cos a, tan a जब trigonometric values angle के साथ define किया जाते हैं तो यह trigonometric functions भी कहा जा सकते हैं लिकिन जब यह ratio में 3 by 4, 2 by 3 दिया जाए तो हम इससे trigonometric ratio भी कहा सकते हैं sin a, cos 2, 3 by 4, P by H लिकिन P और H का ratio दिया गया है और हमें तो exact value चाहिए और जैसा मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा है कि अगर हम किसी constant term से multiply कर दें तो यह actual values में convert हो जाएंगे तो अब अगर हम P की value जानना चाते हैं तो हम इससे लिख सकते हैं 3K perpendicular की exact value और hypotenuse की exact value अगर हम जानना चाते हैं तो हम लिख सकते हैं 4K 3K & 4K यह perpendicular और hypotenuse की exact values दें right angle triangle में हमें कुछ भी calculate करने के लिए का जा इसके लिए हमें सबसे पहले सभी sites को जान लेना चाहिए या calculate कर लेना चाहिए हमारे पास तो केवल दो values हैं तो एक हमें और चाहिए क्या base चाहिए पाइथा गोरस थियरम लगाते हैं hypotenuse square equals to perpendicular square plus base square और इस base पर hypotenuse के जगह पर 4K है तो 4K का whole square equals to 3K का whole square और plus base का square 4K का square करेंगे तो आएगा 16K square 3K का square करेंगे तो 9K square plus B square B square की value अगर आप calculate करें तो 16K square minus 9K square क्योंकि LHS से RHS से RHS से LHS में shift करने पर value cosine change हो जाएगा negative का positive positive का negative multiplication का division division का multiplication तो ये value हम पाजाएंगे 7K square अगर B square की value 7K square है therefore B square 2 क्या हुआ root 7K square और root 7K square की value होगी 7 root K sorry root 7K क्या होगी value root 7 और K square का root करेंगे तो क्या ही आएगा ये base की value होगी जो हम यहाँ लिख सकते है base की value root 7K अब हमसे जो भी parts calculate करने के लिए का गया वो हम इसरी calculate कर सकते हैं क्या पूछा गया cost से tiny देख लेते हैं एक बार हाँ cost से और tiny हमसे पूछा गया angle यही है तो cost से की value calculate करने के लिए formula तो होता है base by hypotenuse अब base की value यहाँ क्या है root 7K divided by hypotenuse की value है 4K कि एक दूसरे से cancel करने के बाद आप पा जाएंगे root 7 by 4 और अगर 10A की value जानना चाते हैं तो 10A का formula होता है perpendicular by base perpendicular यहाँ है 3K और base है root 7K कि एक दूसरे से cancel करने के बाद पा जाएंगे 3 by root 7 यह tiny equivalent और यहीं हमसे दूनों पूछा भी गया था चलिए 4th question पर चलते हैं 4th question given 15 or quarter equals to 8 find sign a second यहाँ भी एक ही information है यह question उसी तरह से है जिस तरह से 3rd जिस तरह से 3rd उसी तरह से difference के वालिया है कि वहाँ sign a की value 3 by 4 दी गए थी और यहाँ 15 quarter equals to 8 तो quarter equals to 8 by 15 हम लिख सकते हैं उसके बाद का pattern y है जो हमने 3rd question के लिए अपलाई किया था तो चलिए देख लेते हैं 15 quarter equals to 8 15 quarter equals to 8 एक बार फिर question देख लें क्योंकि question देखने या लिखने में गलती नहीं होनी चाहिए अगर यह गलती हो गई तो पूरी calculation गलत है इसकी meaning angle a से related information given है और angle a से related question हमसे पूछा भी गया है तो हम right angle triangle इस तरह से बनाएं जिसमें angle a को यहाँ लिखें जिससे calculation easy हो जाएगी यह पूरी value base बन जाएगी हम इसे माल लेते हैं b जो 90 degree को represent करेगा और हम इसे माल लेते हैं c हमें यही angle use करना है 15 quarter equals to 8 तो quarter equals to 8 हो गया 8 by 15 अब quarter का formula क्या होता है भी 10 का formula होता है perpendicular by base तो quarter का क्या होगा base by perpendicular लिकिन एक confusion है यह base और perpendicular ratio में given है और हमें क्या चाहिए भी base की exact value चाहिए परपेंडिकुलर की exact value चाहिए तो हमने यहाँ यह कर दिया base की value को हमने लिख दिया 8 के किसी constant term से multiply करेंगे तो actual value में convert हो जाएगा और perpendicular के लिख लिख लिए 15 के लिकिन हम से जो भी part पूछा जाएगा वो तो हम तभी निकाल सकते हैं जब हमें तीनों sides given हो हमारे पास तो यहाँ दो ही sides है कौन कौन से एक base given है और दूसरा perpendicular given है अब अगर base और perpendicular given है तो क्या हम hypotenuse नहीं निकाल सकते हैं ज़रूर निकाल सकते हैं किस से hypotenuse square equals to perpendicular square plus base square पाइथागोरस theorem लगाते हैं hypotenuse square equals to perpendicular 15 k का whole square plus 8 k का whole square 15 k square के जगापर आप लिखेंगे 225 k square plus 8 के लिए आप लिखेंगे 64 k square अब 225 plus 64 यह add कर ले 225 plus 64 289 k square therefore h equals to क्या हो गया रूट 289 k square 89 होता है 17 k square तो हम अगर चाहें तो direct लेख सकते हैं 17 k भैर रूट 289, 17 हुआ और रूट k square के हुआ तो hypotenuse की value यहां आ गई तो अगर हम चाहें तो hypotenuse के जगापर लिख सकते हैं 17 k हमारे पास इस ट्रांगल के तीनो sides की value आ गई base 8 k, perpendicular 15 k, hypotenuse 17 k क्या पूछा गया है अब देख लेते हैं question number 4 में हमसे पूछा गया sin A और से के बैठीक है formula लगा देते हैं sin A sin A के लिए formula होता है perpendicular by hypotenuse अब perpendicular की value है 15 k और hypotenuse की value है 17 k तो के एक दूसरे से cancel करने के बाद 15 by 17 आप लिख सकते हैं और से के अब से के क्वास एका रेसी प्रोकल होता है क्वास का formula होता है base by hypotenuse तो से का क्या होगा hypotenuse by base और hypotenuse की value है 17 के base की value है 8 के के एक दूसरे से cancel करने के बाद 17 by 8 या आप लिख सकते हैं और भी अगर trigonometrical parts पूछे जाते क्वास एक क्वास जो भी पूछा जाता वहां इसली बता सकते थे question no.5 देखें given sec theta equals to 13 by 12 calculate all other trigonometric ratios all other trigonometric meaning सारे किसको sec theta को छोड़ कर अब ध्यान दे triangle में हम abc नम दे देते हैं angle a या angle c या angle p जो भी आप चाहें या जो question में दिया जाता है यहां क्या है theta angle हमें दिया गया अब आप theta angle कुछ भी assume कर सकते हैं angle a को theta माने angle p को theta माने angle r को theta माने जोएस आपकी है ठीक है तो हमने एक triangle create किया sec theta की value है 13 by 12 देखते हैं sec theta पहले मैं लिख दे रहा हूँ sec theta equals to 15 by 12 एक बार फिर question देख लेते हैं 15 by 12 ही है कुछ और तो नहीं है नहीं 13 by 12 है यह सब गलती ना हो यह आपको अच्छी तरह से देखना होगा और यह practice करते हैं समय ही से ही आप continue रखें जिससे exam में यह एक habit बन जाएगी कि हमें question देख कर अच्छी तरह से तभी करना है 13 by 12 फिर verify कर ले question number 5 13 by 12 sec theta ठीक है चलिए right angle triangle एक हम create करते हैं जिसमें angle theta हमने इसे माल लिया और इसे हमने a माल लिया बी माल लिया यहां c माल लिया यह right angle triangle 90 degree को बनाती है अब sec theta 1 cos 2 13 by 12 पहले हम देख लेते हैं sec theta का formula क्या होता है sec theta cos theta का reciprocal है और cos theta का formula होता है base by hypotenuse तो यह हुआ hypotenuse by base hypotenuse by base अब hypotenuse और base के लिए ratio given exact value हमें चाहिए तो exact value के लिए hypotenuse request वो आप लिख लें 13 के और base के लिए लिख लें 12 के लिकिन हम values तो तभी निकाल सकते हैं हमसे पूछा गया all trigonometric ratios हम तभी निकाल सकते हैं जब हमें तीनों sites पता हूं hypotenuse सक्वाइर equals 2 perpendicular square प्लस base सक्वाइर अब hypotenuse की value है 13 13 के काफूल सक्वाइर equals 2 perpendicular पूछा गया बेस की value है 12 के तो 12 के काफूल सक्वाइर 13 काफाइर होता है 169 तो यह हुआ 169 के स्क्वाइर equals 2 perpendicular square plus 12 के काइर meaning 144 के स्क्वाइर तो P स्क्वार क्या हुआ therefore P स्क्वार equals 2 P स्क्वार equals 2 169 के स्क्वाइर minus 144 का 169-144 आता है 25 K square, therefore P equals to that is P equals to root 25 K square और equals to हो जाएगा 5 K अब यहाँ perpendicular की value हम पाचुके हैं 5 K और अब अगर तीनों sides आप पाचुके हैं triangle के, तो आप सभी trigonometric values बता सकते हैं पाहला, sin theta sin theta का formula perpendicular by hypotenuse perpendicular की value है 5 K और hypotenuse की value है 13 K K cancel करने के बाद 5 by 13 cos theta का formula होता है base by hypotenuse base की value है 12 K और hypotenuse की value है 13 K K एक दूसरे से cancel 12 by 13 10 theta का formula होता perpendicular by base अगर आप चाहें sin by cos की base पर भी से define कर सकते हैं perpendicular by base और perpendicular की value 5 K base की value है 12 K तो यहाँ आप लिख सकते हैं 5 by 12 quart की value quart theta equals to quart theta 10 theta का reciprocal होता है तो अगर आप चाहें तो इससे भी कर लें ये भी आप सीख लें मैं फार्मूले से निडार्क इससे अब बता रहा हूँ 1 by 10 theta तो इसकी meaning 1 by 5 by 12 simplify होने के बाद ये हो जाएगा 12 by 5 और अगर आप कौसेक theta को निकालना चाहते हैं कौसेक theta का खुद का formula तो होता ही है right angle triangle में hypotenuse by perpendicular लेकिन अगर आप चाहें तो sine के reciprocal से भी इसे निकाल सकते हैं 1 by sin theta की value है 5 by 13 तो ये हो जाएगा 13 by 5 सभी technometric values को आपने calculate कर लिए next question, question number 6 देखें आगे question number 6 if angle A and angle B are acute angles such that cos A cos 2 cos B then show that angle A cos 2 angle B acute angle right angle triangle में अगर एक angle 90 degree माल लिया गया तो दोनों angles acute angle ही होंगे क्योंकि triangle के तीनों angles के addition 180 degree होता है लेकिन अब इसमें ये का गया कि हम किवल acute angles की base पर ही calculation करें इसकी meaning क्या है द्याम दे angle A and angle B acute angle है और अगर right angle triangle ABC है तो आपको C angle को 90 degree मालना चाहिए देखें अगर हम इसका diagram बनाए question number 6 का तो इसका diagram इस तरह से होना चाहिए यहां लिखना चाहिए C 90 degree ये angle आपका A होना चाहिए और ये angle आपका B होना चाहिए और इसी दिए का गया angle B and angle AR acute angles angle B को आप 90 degree ना लिखें अगर angle B को 90 degree लिखते है तो angle A और angle C acute angles वजाते है तो ये इसी दिए पहले ही बता दिया गया है अब क्या कहा गया है और condition देखें cos A equals to cos A equals to cos B ये question में दिया गया है चलिए देखते हैं angle A के लिए अगर आप देखें for angle A इसमें base क्या है base angle A के लिए A, C perpendicular क्या है B, C और hypotenuse क्या है A, B angles B के लिए base क्या है angle B के लिए base A, B, C perpendicular क्या है angle B के लिए perpendicular A, C है और hypotenuse क्या है ये A, B ही रहेगा cos A equals to cos B question में दिया गया cos A equals to cos B अगर हम cos A का formula लगाएं तो cos A का formula क्या होता है perpendicular by base नहीं क्या होता है base by hypotenuse और cos B के लिए भी यही formula होका base by hypotenuse अब angle A के लिए बेस क्या है A, C और hypotenuse क्या है A, B यहां मैं एक क्वस्टू लिख दे रहा हूँ base by H base by H वो हमने equal नहीं क्या क्योंकि यह तो formula लिखा है हमने लेकिन जब cos A और cos B की value रिखेंगे तो एक क्वस्टू कर देंगे B के लिए क्या है BC base divided by hypotenuse A, B भई, base तोनों side cancel नहीं हो जागा A, B, A, B जो A, C by A, B लिखा उसमें denominator में A, B base माल लें आप BC by A, B base A, B meaning denominator में है तो यह दोनों अगर चाहें तो आप cancel भी तो कर सकते हैं A, B, A, B तो अगर यह cancel हो गया तो इसकी meaning AC equals to BC आगया भई, AC equals to BC की meaning क्या है इसकी meaning दोनो sides equal है यह जो BC है और जो AC है यह दोनो इक्वल है अब जब दो sides equal होते हैं तो क्या कहा जाता है उसे ISO-SQL कर स्टांगल कहा जाता है और ISO-SQL में होता क्या दो angles equal होते है ISO-SQL कर स्टांगल में देखें अगर ये कोई एक है, एक ये हमने बना दिया, एक ये, ये दोनों sets equal हैं, वहीं, अगर ये दोनों sets equal हैं, तो ये दोनों angles भी equal ही होंगे, ISO-SQS triangle में, तो similarly, अगर AC equals to BC है, दोनों sets equal हैं, तो angle A, therefore, angle A equals to angle B, since, this is a ISO-SQS triangle, या because of ISO-SQS triangle, दोनों में से कोई statement आप उस करें, क्योंकि ISO-SQS triangle में, अगर sets equal हो गया है, होते ही हैं, तो दोनों angles equal हो जाएंगे, चलिए दिए, आगे के दरफ चलते हैं, question number 7, if cot theta equals to 7 by 8, evaluate, first part, 1 plus sin theta, 1 minus sin theta, 1 plus cos theta, 1 minus cos theta, और दूसरा part है, cot square theta, भाई, ये जो दूसरा part है, वो तो easily culprit हो जाएगा, भाई, cot theta की value 7 by 8 given है, और cot square theta हमसे पूछा गया है, cot square theta क्या होता है, मैंने आपको बताया भी, कि cot square theta की meaning cot theta का holy square होता है, और cot theta की value क्योंकि 7 by 8 है, तो 7 by 8 का holy square कर दें, ये कितना हो जाएगा, by 49 by 64, ये तो second part यहीं के यहीं हो गया, बचे कौन-कौन से, बचे कौन-कौन से, क्या, एक ही part बचा, first part, और इसमें क्या-क्या हमें निकालना है, sin theta और cos theta, theta angle के base पर value हमें given है, cot की 7 by 8, चलिए, निकालते हैं एक, value, cot theta equals to, 7 by 8, एक right angle triangle create करते हैं, जिसमें ये angle theta माल देते हैं, e, b, c माल लें, अब cot theta का formula क्या होता है, ये 10 theta का formula होता है, perpendicular by base, cot theta का formula हो जाएगा, base by perpendicular, लिकिन, base by perpendicular ये ratio में given, अब हमें तो base और perpendicular की exact value चाहिए, तो इसके लिए, base की exact value को अगर हम चाहें हैं, तो लिख सकते हैं 7 के, क्योंकि constant term से multiply करेंगी, ये actual value में convert हो जाएंगे, और perpendicular की value को लिख सकते हैं 8 के, base 7 के, और perpendicular 8 के, लेकिन हम किसी भी trigonometric values को किसी angle के साथ तभी कल्ग्रेट कर सकते हैं, triangle में, जब हमें sites given है, यहां sites तो given है, क्यों, क्योंकि हमें base given है, और perpendicular given है, hypotenuse given नहीं है, कोई बात नहीं, pythagoras फिरम लगाते हैं, किस काम आएगा ही है, hypotenuse square request to perpendicular square plus base square, hypotenuse calculate करना है आपको, perpendicular की value 8 के given है, तो 8 के का whole square plus base 7 के given है, तो 7 के का whole square, 8 के का square करेंगे, 64 के square plus 49 के square, 64 के square plus 49, एक बाद चक्कलने, शायद 113 है, एक बाद sure हो जाएं, 64 plus 49, 113 के square, therefore, hypotenuse equals to, root 113 के square, that is, root 113 के याज़िया, hypotenuse की value आदे, यह हमने निकाल लिया, hypotenuse request to root 113 के, क्या हम से पूछा गया है, वो देखते हैं, हम से पूछा गया है, 1 plus sin theta, फस्ट पार्ट में, 1 plus sin theta, 1 minus sin theta, whole divided by, 1 plus cos theta, 1 minus cos theta, यह हम से पूछा के, एक बाद फिर verify कर लेते हैं, question number 7 का first part, बिल्कुल ठीक है, 1 plus sin theta, 1 minus sin theta, 1 plus cos theta, 1 minus cos theta, लिकिन, अब इसके लिए सबसे पहले हमें, sin theta और cos theta की value चाहिए, sin theta और cos theta की value, हम यही से पहले निकाल देते हैं, उसके बाद, हम आगे के parts को calculate करेंगे, sin theta equals to formula होता है, perpendicular by hypotenuse, perpendicular की value 8K, hypotenuse root 113K, के एक दूसरे से cancel, 8 by root 113, और cos theta की value, base by hypotenuse, base की value 7K, divided by hypotenuse root 113K, के एक दूसरे से cancel, 7 by root 113, अब अगर sin theta और cos theta, दोनों की value आप पा चुके हैं, तो जो पूछा गया, उसमें put करके answer fine कर लें, direct भी answer fine कर सकते हैं, दूसरा तरीका यह है, कि अगर आप चाहें, तो हम इसे रिख सकते हैं, a plus b, a minus b के accordingly, a square minus b square, और यह हो जाएगा, 1 minus sin square theta, 1 minus sin square theta, divided by 1 minus cos square theta, a minus b, a plus b, यह identity हमने यूज़ कर लिया, sin theta की value question में गिवन है, तो 1 minus 8 by root 113 का whole square, whole divided by, 1 minus cos theta की value है, 7 by root 113 का whole square, अगले step में, 1 minus 8 का square 64 by 113, divided by, 1 minus 49 divided by 113, इसका अगर आप LC हम लें, तो 113, minus 64 divided by 113, whole divided by, 113, minus 49 divided by 113, 113 minus 64, यह आता है, अच्छा, यह दोनों कैंसिल करने के बाद, 113 minus 64 आता है, 49 और डिवाइड़ बाई, 113 minus 49 आता है, 64, तो 1 plus 9 theta, 1 minus 9 theta, 1 plus cos theta, 1 minus cos theta की value, 49 by 64, और second part, जो आप calculate कर शुके हैं, 7 by 8, क्योंकि cot theta की value, डारेक्ट आपके question में ही दिया गया था, 7 by 8 का holy square किया, 49 by 64 आ गया, 50 by 42 आता है,